Hello everyone, welcome to Bluebell online study. Friends, आज हम 7 से 13 फरवरी 2024 के Himachal Pradesh weekly analysis current affair Giriraj में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक जैव विविधता से संपन्न क्षेत्र कौन सा है? इसका आंसर है पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट भारत में जैव विविधता से भरपूर जगह है और ये पर्वत श्रृंखला है जो भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिमी तट के समांतर चलती है और इसमें फूलों वाले पौधों की जो प्रजातियां हैं वो है 7402 और इसके अलावा गैर फूलों वाले पौधों की प्रजातियों की संख्या है 1814। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाबार्ड बैंक की स्थापना किस समिति के रिपोर्ट के आधार पर की गई थी? इसका आंसर है फ्रेंड्स शिवरामन समिति। शिवरामन समिति की सिफारिशों के आधार पर राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक अधिनियम 1981 को लागू करने के लिए संसद के एक अधिनियम के द्वारा 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुक्सा बांध परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर है पश्चिम बंगाल। बुक्सा बांध परियोजना भारत के पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी जिले के अलीपुरद्वार उपमंडल में स्थित है और इसे उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में भारत के 15वें टाइगर रिजर्व के रूप में स्थापित किया गया था और बुक्सा टाइगर रिजर्व की उत्तरी सीमा भूटान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ लगती है। और इस क्वेश्चन के अलावा फ्रेंड्स पश्चिम बंगाल के अन्य संरक्षित क्षेत्र है जिनके बारे में अक्सर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे गुरुमारा राष्ट्रीय उद्यान, ये पश्चिम बंगाल में स्थित है और उसके बाद सिंगालीला राष्ट्रीय उद्यान, नेक्स्ट है मयूर झरना हाथी रिजर्व और नेक्स्ट है सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान, नेक्स्ट है जल्दापारा राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद नेक्स्ट है पूर्वी डुअर्स हाथी रिजर्व, नेक्स्ट है नियोरा वैली राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद नेक्स्ट है सुंदरवन टाइगर रिजर्व। ये सभी जितने भी राष्ट्रीय उद्यान अभी हमने डिस्कस किया है ये सभी राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल में स्थित है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? इसका आंसर है friends table tennis. Electra gold ये टेबल टेनिस के खेल से संबंधित है। टेबल टेनिस जिसे पिंग पोंग भी कहा जाता है और टेबल टेनिस का खेल विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ के द्वारा प्रशासित किया जाता है, जिसे 1926 ईस्वी में बनाया गया था और वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ में 226 सदस्य संघ हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्म योग नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इसका आंसर है फ्रेंड्स स्वामी विवेकानंद जी। कर्म योग स्वामी विवेकानंद जी की एक अत्यंत महत्वपूर्ण पुस्तक है। स्वामी विवेकानंद की प्रसिद्ध किताब कर्म योग उनके द्वारा अमेरिका में दिसंबर अठारह से जनवरी अठारह के बीच दिए गए व्याख्यानों का संकलन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है फ्रेंड्स 25 जनवरी को। 25 जनवरी को हर साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। 25 जनवरी 1950 को भारत के चुनाव आयोग की स्थापना हुई थी और इसके अगले दिन यानी 26 जनवरी को संविधान लागू करके गणतंत्र दिवस मनाया गया था, जबकि वोटर्स डे की शुरुआत साल 2011 में हुई थी। तो यहाँ से तीन चार पॉइंट्स क्लियर हो जाते हैं। सबसे पहले तो भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी को, और इसके अलावा 25 जनवरी 1950 को भारत के चुनाव आयोग की स्थापना भी हुई थी। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 26 जनवरी को संविधान लागू करके गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया गया था। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि वोटर्स डे की शुरुआत साल 2011 में हुई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिवेणी नहर का निर्माण किस नदी पर किया गया है? इसका आंसर है गंडक नदी। त्रिवेणी नहर का निर्माण भारत के बिहार में गंडक नदी पर किया गया है और इसका उपयोग मुख्य रूप से उत्तर पश्चिम बिहार में सिंचाई के लिए किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गवर्नर जनरल द्वारा कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया गया था? इसका आंसर है फ्रेंड्स लॉर्ड विलिंगडन ने सन 1932 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है 16 सितंबर को। हर साल 16 सितंबर को पूरी दुनिया में विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। धरती के चारों ओर स्थित ओजोन परत के संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से हर साल 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित टाइलर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? इसका आंसर है फ्रेंड्स पर्यावरण सुरक्षा में। प्रतिष्ठित टाइलर पुरस्कार, इस पुरस्कार को पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाने वाला नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। और इसके अलावा कुछ और पुरस्कार है, उन्हें भी डिस्कस कर लेते हैं, जैसे दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। ये पुरस्कार भारतीय सिनेमा के विकास और उत्थान में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट पुरस्कार है नोबेल पुरस्कार। ये पुरस्कार साहित्य, चिकित्सा, रसायन विज्ञान, भौतिक, शांति और आर्थिक विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट है आर डी बिरला पुरस्कार, इसे भौतिक विज्ञान क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट पुरस्कार है ग्रैमी पुरस्कार। इस पुरस्कार को संगीत उद्योग के उत्कृष्ट उपलब्धियां हासिल करने के लिए ग्रैमी पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट है, धूल प्रदूषण रोकने में कौन सा वृक्ष उपयुक्त माना जाता है? इसका आंसर है फ्रेंड्स सीता अशोक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमीरपुर जिले में कौन सा प्रसिद्ध मेला मनाया जाता है? इसका आंसर है फ्रेंड्स गसोटा मेला या गसोता मेला। ये मेला हमीरपुर में मई महीने में मनाया जाता है। गसोता महादेव मंदिर हमीरपुर जिले से 8 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और मंदिर लगभग 400 साल से अधिक पुराना माना जाता है और ये कहा जाता है भगवान शिव यहाँ पर पिंडी के रूप में विराजमान है और यहाँ प्रतिष्ठित ज्येष्ठ माह के अंत में, मतलब मई महीने के अंत में यहाँ पर मेले का आयोजन किया जाता है, जिसमें भारी संख्या में श्रद्धालु दर्शन के लिए आते हैं। इस मेले को गसोता पशु मेले के रूप में भी जाना जाता है। हमीरपुर जिले में और भी मेले हैं जिन्हें सेलिब्रेट किया जाता है, उनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे दियोत सिद्ध मेला, ये मेला हमीरपुर जिले में ही मनाया जाता है और ये एक राज्य स्तरीय मेला है। ये मेला हर साल मार्च या अप्रैल महीने में मनाया जाता है। और इसके अलावा सिद्ध बाबा बालकनाथ, ये एक हिंदू देव स्थान है। यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के अतिरिक्त और भी राज्यों से भारी संख्या में दर्शन के लिए श्रद्धालु पधारते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है हमीर उत्सव। हमीर उत्सव भी हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले में मनाया जाता है। ये एक राज्य स्तरीय मेला है और ये उत्सव हमीरपुर जिले के निर्माण की याद में नवंबर महीने के पहले सप्ताह में आयोजित किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है हमीरपुर का होली मेला। हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले में सुजानपुर टिहरा शहर में विशाल चौगान मैदान में आयोजित किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हिमाचल प्रदेश में मनाया जाने वाला नवाला त्यौहार किससे संबंधित है? इसका आंसर है भगवान शिव से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा की रानी की याद में कौन सा मेला आयोजित किया जाता है? इसका आंसर है फ्रेंड्स सूही मेला। ये मेला साहिल्य वर्मन द्वारा शुरू किया गया था और ये मेला अप्रैल महीने में लगता है और सूही मेला महिलाओं और बच्चों के लिए खास मनाया जाता है। और इस मेले को मनाने का मोटो यही है, राजा साहिल्य वर्मन की पत्नी नैना देवी, जिन्हें सुनैना देवी के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने पानी की आपूर्ति के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया था, जिसकी वजह से ये मेला हर साल मनाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट मेला है मिंजर मेला। मिंजर मेले की शुरुआत साहिल्य वर्मन के द्वारा की गई थी और मिंजर का अर्थ होता है मक्की का सिट्टा, जिसे रावी नदी में बहाया जाता है। इसमें चंबा के लक्ष्मी नारायण मंदिर की पूजा अर्चना भी की जाती है और इस मेले को राजा प्रताप वर्मन द्वारा कांगड़ा शासक पर विजय का प्रतीक भी माना जाता है और ये मेला मनाया जाता है अगस्त महीने में और ये मेला सेलिब्रेट किया जाता है चंबा के चौगान मैदान में।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नूरपुर का प्राचीन नाम क्या था? इसका आंसर है धमेरी। नूरपुर साम्राज्य, जिसे मूल रूप से धमेरी के नाम से जाना जाता था, इसकी स्थापना 11वीं शताब्दी के मध्य में दिल्ली के तोमर राजा द्वारा की गई थी और नूरपुर हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले का एक नगर है। भारत की स्वतंत्रता के पूर्व ये नूरपुर राज्य का भाग था। इस राज्य की राजधानी पठानकोट थी, जो अब पंजाब में है। यहाँ तक फ्रेंड्स हमने गिरिराज साप्ताहिक न्यूज़पेपर के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे 7 से 13 फरवरी के, तो वो सभी क्वेश्चंस हम डिस्कस कर चुके हैं। I hope आपको एफर्ट पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस किया कीजिए। बाकी अगर आपको इन सभी के नोट्स बनाने हैं खुद से, तो ये सभी नोट्स आपको bluebell online study के Website में भी अवेलेबल हो जाएगा। उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां पे क्लिक करके आप direct bluebell online study के Website पे जा सकते हो। फिर उसके अकॉर्डिंग आप अपने नोट्स भी मेंटेन कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए thank you so much. जय हिंद, जय भारत।